ये गाईज नमस्कार बंदे मात्रम आदाब सबस्तरियकाल तो आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा जो आईटाइक के स्टुडेंट है अभी पास हुए है जो 2018 के बैच का रिजल्ट आये था उसके बारे मैं कुछ बात करना चाहता हूं जो स्टुडेंट फेल हो गए हैं उनको मैं बताऊंगा कि अगले एक क्या करना आए उनके लिए पेपर सालनый अब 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 हागा उगआ रिदिस आपको debate मैं पर अभी तक आव ने चैनल को सबस्क्राइब कर लो और बैल आइकन को प्रेस कर लो तो आए मैं बताता हूं आपके लिए इसका प्रोसेस क्या रहेगा सब सब पहले गाईज मैं आपको बता देता हूं जो 2018 वाला बैश सिर्फ में 2018 में जो स्टूडेंट है उनकी बात करूँगा यहां पर चाहे वो इलक्ट्रीशन से हो गाईज ठीक है चाहे वो इलक्ट्रीशन वाले हो या फेटर वाले हो या कोई भी अधर ट्रेंट से ब्लांग करते हो कोई भी इस्टूडेंट हो आईट्याई का 2018 वाला उनके लिए मैं बता रहा चाहूंगा इस वीडियो में कि जो फेल हो गए इस्टूडेंट जो फेल हुए है उनके लिए अभी तक तो कोई अपडेट नहीं है पर अपडेट आने वाली है इस जून के बाद जो जुलाई आएगा ना जुलाई जुलाई का मत जैसे शुरू होगा वैसे ही आपको अपडेट आएगी एक ऑनलाइन लिंक आए आपके पीस्कूड एटे चीएंपल घ्रिंट होगी आनलाई जो पीस्क कटी होगी आपकी जो फीस थी वो ऑनलाई कटी ठीटूड एएड पीटिमी मनलाब उसकी बैक या पिर ट्रेट फैरी में ragке की बैक है ठेक है समझ रहा है ना मेरी बात को यह बर्ष्टॉप कैल्फिलेशन में उसकी बैक है तो यह सभी कैटागरी के स्टुडेंटों के जो एक्जाम है वो हो जाएंगे जुलाई में अभी और एक मन्द पलव अगस्त में आपका रिजल्ट भी आ जाएगा आप अप्र हो चुका है तो बताया है कि जुलाई में इनका पेपर होगा सबका ओनलाइन फिस कटेगी आपको इसी चैनल पर अपडेट मिलती रही तो गाइस आपके लिए बता दिये कि आपके एक्जाम हो जाएंगे जो बच्चे फेल हो गए हैं तो आप टेंसन नाले और बस मेरे हुआ है